Tamasha season 3 की एक Exciting Update को लेकर हम फिर से हाजिर हैं। जी हां, tamasha season 3 के promo को लेकर Adnan Siddiqui ने किया है एक बहुत बड़ा खुलासा। tamasha season 3 के promo को लेकर Adnan Siddiqui ने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक स्टोरी शेयर की है। वो क्या है हम जानेंगे इस वीडियो में, और साथ-साथ ऑलमोस्ट 3 और कंफर्म contestants हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। तो बिना किसी देर शुरू करते हैं ये वीडियो, लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। सबसे पहले बात करते हैं उन 3 ऑलमोस्ट कंफर्म्ड contestants के बारे में। Zainab shabir. Zainab shabir एक बासलाहियत शख्सियत हैं जिन्होंने टेक और सोशल एक्टिविज्म के शोबों में अजीम काम किया है। उसने कंप्यूटर साइंस में डिग्री हासिल की है और उसने अपनी इंडस्ट्री में बड़ा असर डाला है। ज़ैनब इस बात को यकीनी बनाने के बारे में भी वाकई पुरजोश हैं कि सबके साथ यकसां सलूक किया जाए और उन्हें तालीम तक रसाई हासिल हो। उसने एक गैर मुनाफे बख्श तंजीम शुरू की जो उन लड़कियों की मदद करती है जिनके पास बहुत ज़्यादा वसाइल नहीं हैं अच्छी तालीम हासिल करने में। ज़ैनब ने कुछ वाकई मुतासर कुन बातें की हैं कि हम किस तरह इस बात को यकीनी बना सकते हैं कि लड़कों और लड़कियों को यकसां मौक़े हासिल हों। Samar jafri. Samar jafri Pakistani drama अदाकार हैं। उन्होंने मुख्तलिफ पाकिस्तानी ड्रामों में अहम किरदार अदा किए हैं। Samar jafri के कुछ मशहूर ड्रामे ये हैं: मेरा साईं, मात, खुदा और मोहब्बत। इन ड्रामों में उनकी अदाकारी ने उन्हें पाकिस्तानी टेलीविज़न की दुनिया में एक मकबूल शख्सियत बना दिया है। Rabya Kulsoom. Rabya Kulsoom एक पाकिस्तानी टेलीविज़न और फिल्म अदाकारा हैं। उन्होंने शहर मलाल में मारिया का किरदार अदा किया। टेलीविज़न के अलावा वो प्यार हुआ और मैं कश्मीर हूँ जैसी म्यूज़िक वीडियोज़ में नज़र आ चुकी हैं। वो फीचर फिल्म गवाह रहना में भी नज़र आईं और वेब सीरीज़ एक झूठी लव स्टोरी में भी जलवागर हुई हैं। tamasha season 3 के promo को लेकर उसके host Adnan Siddiqui ने जो स्टोरी शेयर की है वो ये है। आप लोग जानकर हैरान रह जाएंगे कि 100 में से कितने लोगों को tamasha season 3 के promo का है इंतज़ार। tamasha season 3 के host Adnan Siddiqui के इस पोस्ट के मुताबिक 93% को है इंतज़ार tamasha season 3 के promo का, जो कि जल्द ARY Digital पर रिलीज़ किया जाएगा।